दोस्तों, स्टॉक्स का नाम है एक्सेल रियल्टी इंफ्रा लिमिटेड। चौवालीस पैसे चालीस पैसे का ये शेयर है। पाँच पैसे की गिरावट आज के डेट में इसमें देखने के लिए मिली है। चालीस पैसे इसमें क्लोजिंग दिया है। अब इस स्टॉक को क्या हम लोग बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? देखिए, हम लोगों को इसमें जो है ना, मतलब देखिए बाइंग तो चलिए यहाँ पे गिरावट तो मुझे उतना ज़्यादा इसमें अब दिख नहीं रहा। हालांकि अब बोलोगे कि चालीस पैसे का पैसे का शेयर है, आप कितना गिरेगा भाई? चालीस पैसे से अगर बीस पैसे होगा ना तो भी पचास परसेंट गिर जाएगा। तो ये नहीं बोलना है कि कहाँ तक, मतलब कितना अब कितना गिरेगा, वो कहीं पे भी रहेगा, वो, वो जहाँ रहेगा वहाँ से उसको फिर से हंड्रेड परसेंट गिरने की संभावना रहती है। मतलब जिस भी लेवल पे कोई शेयर रहता है वहाँ से उसको जो है फिर से हंड्रेड परसेंट गिर सकता है। बीस पैसे पे जाएगा वहाँ से भी वो हंड्रेड परसेंट गिर सकता है फिर से। हंड्रेड परसेंट तो नहीं, मतलब वहीं पाँच पैसा तो बच ही जाएगा लास्ट में। तो ये नहीं कहना है कि नहीं दो रुपये वाला शेयर है तो कितना गिरेगा। आप जितना पैसा लगाओगे ना उसका वो जीरो भी हो सकता है। मतलब अगर मान लें कि यहाँ पे कोई जो है एक लाख रुपया लगा रहा है तो वो बोलेगा कि अब चालीस पैसे का शेयर है कितना गिरेगा भाई। चालीस रुपया का शेयर है, अगर एक लाख लगाते हो और ये बीस पैसे पे भी आ गया तो आपका पचास लाख हो गया, ठीक है ना, मतलब पचास हज़ार हो गया, मतलब पचास हज़ार गायब हो गया। तो शेयर एक ही चीज़ तो है, वो कितना भी गिरता जाता है उसको हंड्रेड परसेंट गिरने की संभावना रहती है। कई सारे लोग आप लोगों को बोलते हैं कि ऊपर भागने की उसकी कोई सीमा नहीं है, वो कितना भी भागता है लेकिन नीचे गिरेगा तो वो हंड्रेड परसेंट ही गिरेगा। <laughs> लेकिन वो भाई उनको उतना इतना नहीं समझ में आता है कि वो हर लेवल से हंड्रेड परसेंट गिरता है। मतलब अगर आप यहाँ पे जो है इसको ख़रीदे होंगे तो उसका भी अस्सी पैसे पे जो ख़रीदा होगा उसका तो पचास परसेंट गायब। अब चालीस पैसे पे भी कोई खरीदता है तो बीस पैसे पे जाएगा तो उसका फिर से पचास परसेंट गायब। बीस पैसे पे भी जाता है कोई खरीदता है और दस पैसे पे जाता है तो फिर से उसका पचास परसेंट गायब। मतलब हाँ, इसका तो कम ही गिरा है, मतलब इसका तो अब एवरेज देखेंगे तो इसका परसेंटेज वाइज कम गिरा है, लेकिन जिस भी लेवल पे आप एंट्री लेते हो ना तो आप मान के चलिए कि आपका हंड्रेड परसेंट जीरो हो सकता है। देखिए इसमें मुझे जो कंडीशन दिख रही है ना, ये ऊपर जाएगा लेकिन अभी इतना जल्दी ये ऊपर नहीं जाएगा, ये मैं आप लोगों को बता दूं। मतलब कहने का कि अभी इसको होल्ड तो किया जा सकता है, लेकिन होल्ड करने में एक जो दिक्कत है कि आपका पैसा फंसा रहेगा। अभी हाल फिलहाल में ये कोई मुझे बहुत बड़ा मूव देता हुआ नहीं दिख रहा है, जैसे मैं टेक्निकल एनालिसिस जैसे भी मैं करता हूँ या फिर जितना भी मुझे पता है, जितना भी मुझे आता है, ठीक है ना। बाकी लॉन्ग टर्म में आप लोगों को ये अच्छा खासा टारगेट दे सकता है। इसके लिए कम से कम 2025 के बाद का हम लोगों को नंबर देखना पड़ेगा तभी, क्योंकि ये भाई वीकली चार्ट में लगा के रखा हूँ। डेली चार्ट पे अगर हम लोग देखेंगे तो डेली चार्ट पे देखिए छोटा मोटा मोमेंटम तो आ सकता है। अगर बड़े मोमेंटम के लिए आप जाना चाहते हो तो फिर वीकली चार्ट में देख रहा था, वीकली चार्ट पे भी उतना ज़्यादा मतलब सही नहीं दिख रहा है, ठीक है ना। हाँ, डेली चार्ट पे ठीक दिख रहा है, थोड़ा बहुत सही दिख रहा है। वो क्यों दिख रहा है देखिए, ये ब्लू लाइन, ये ब्लैक लाइन, ये दोनों लाइन में लड़ाई है केवल, ठीक है ना। अब जब ये वाली स्ट्रॉन्ग लाइन है, ये वीक लाइन है, जब ये वीक वाली लाइन स्ट्रॉन्ग लाइन को ऊपर की साइड में ब्रेक कर देती है तो फिर समझ लेना कि इसमें तेज़ी आएगी। मतलब कहने का आप समझिए कि एंट्री तो चलिए छोटे टाइम फ्रेम के लिए आप लोग इसमें ले सकते हो, कोई बात नहीं है, लेकिन बड़े टाइम फ्रेम के लिए आप लोग इसमें एंट्री नहीं ले सकते क्योंकि ये कहीं जाएगा नहीं। यहाँ से बहुत ज़्यादा से ज़्यादा मोमेंटम करेगा तो रिटर्न अच्छा मिलेगा, लेकिन जो चाहिए, जो हीरो जीरो वाला जो इस तरह के पेनी स्टॉक्स में चाहिए होता है वो टारगेट नहीं मिलेगा। कहने का मतलब यहाँ से ये फिर से सत्तर पैसे जा सकता है, जो मुझे ऐसा दिख रहा है कि साठ पैसे सत्तर पैसे, सत्तर से मुझे अभी इसमें टारगेट नहीं दिख रहा, क्योंकि ये अभी यहाँ से एक बार सत्तर जाके फिर से नीचे आके फिर से यहाँ पे सस्टेन करके ही कुछ करेगा। मतलब एक बार पहले ऊपर उसके बाद ये नीचे, दो मोमेंटम तो करेगा ही करेगा वो छोटे टाइम फ्रेम में। अब यहीं पे आप बड़े टाइम फ्रेम के लिए इसमें एंट्री लोगे, मतलब चालीस पैसे पे खरीदोगे इसको दो रुपये के लिए, चार रुपये के लिए, तो वो मूव नहीं मिलने वाला है। तो क्लियर है आप लोगों को हो गया कि सत्तर पैसे के लिए अगर आप लोग जाना चाहते हो तो इसमें आप लोग एक छोटा सा मतलब एंट्री ले सकते हो। स्टॉप लॉस आप लोगों को कहाँ का फॉलो करना पड़ेगा, स्टॉप लॉस आप लोगों को सेम वहीं बीस पैसे का फॉलो करना पड़ेगा, बीस पैसे या उसके नीचे का फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो इसको आप लोग देख लीजिएगा, तीस पैसे का भी फॉलो कर सकते हैं, दस पैसे का भी, लेकिन उतना रेंज बना के चल रहा है तो कभी भी इस तरह से, जैसे देखिए इतना तो रेंज बना के चल ही रहा है, तो ऐसे ऐसे कभी भी कर सकता है, ठीक है ना। तो ठीक है, आप लोग देख लीजिएगा। अगर आप लोगों को रिस्क लेना है तो दस पंद्रह पैसे का इसमें रिस्क लेके सत्तर पैसे, बस साठ से लेके सत्तर पैसे, इससे ज़्यादा मिलने वाला नहीं है अभी इसमें फिलहाल में, तो देख लीजिएगा। बाकी वहीं जो वीकली चार्ट मैं देख रहा था, वीकली चार्ट पे मुझे टारगेट तो इतना बड़ा दिख रहा है डेढ़ रुपये का। ये डेढ़ रुपये का लेवल टच करने के लिए जाएगा। ये वाला जोन है जो यहाँ पे भी एक हाई बना है और यहाँ पे भी एक हाई बना है। देखिए आप लोग देखोगे ध्यान से तब यहाँ से प्राइस गया था इस तरह से आया, यहाँ पे गया था तो इस तरह से आया, तो ये हाई एक ये वाला, तो दो हाई है, इसको टच करने के लिए जाएगा। तीसरी बार इसको टच करेगा ही करेगा, क्योंकि एक बार टच किया, दूसरी बार एक बार इधर की साइड में, मतलब एक हेड एंड शोल्डर टाइप का बना है, लेकिन वो परफेक्ट नहीं बना है, ठीक है ना। मतलब इस तरह से प्राइस गया है, इस तरह से, फिर इस तरह से, तो ये वाला हाई और ये वाला हाई। अब यहाँ पे एक बार फिर कहीं से घूम के एक बार तीसरा हाई भी इधर ही बनाने के लिए जाएगा जरूर, थोड़ा सा ऊपर या थोड़ा सा नीचे, ठीक है ना। तो डेढ़ रुपये का टारगेट मान के चलिए, लेकिन उसके लिए आप लोगों को समय देना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि रातों रात ही हो जाएगा, ठीक है। उसके लिए कंडीशन ये बदलेगा, थोड़ा सा मूविंग एवरेज का पोजीशन बदलेगा, तब ये जाएगा। आगे भी अपडेट आप लोगों को चाहिए तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट करिएगा। अगर आप लोगों को swing trading, short term, long term इस तरह के स्टॉक्स चाहिए तो आप मेरे व्हाट्सएप के प्राइवेट ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। बहुत स्पेशल ऑफर चलता है और बहुत छोटे से अमाउंट पे मैं आप लोगों को यहाँ पे एंट्री देता हूँ। देखिए अभी एक भाई एंट्री लिया है दो हज़ार, ठीक है ना, चौ मतलब चौबीस तक के लिए, तो आप कर सकते हो। इसमें swing trading, short term, long term सभी प्रकार के ट्रेड मिलते हैं और इसमें पैनी स्टॉक्स अगर आप चाहोगे तो मैं दे दूंगा, पूछोगे तो दे दूंगा, पर्सनल सलाह भी मैं आप लोगों को इसमें दे दूंगा, जैसे किसी स्टॉक के बारे में क्या करना है क्या नहीं करना है, गिर रहा है क्या करें, खरीद लेंगे नहीं खरीदें, इस तरह का आप क्वेश्चन भी पूछ सकते हो, ठीक है ना। देख लीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।